नमस्कार इनन भारत में आपका स्वागत है मैं नंदीता आपके साथ बात करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर पर जो दिल्ली से है इन दिनों देश में जो चल रहा है वो किसी मजाग से कम नहीं नेता विधानसवा हो या देश की संसत हो सबकी घरिमाग धीरे धीरे खत्म कर रहे हैं विधानसवा और संसत एक मंच है जहां जनता की दोरा चुने गए प्रतिनिदी जनता और देश के विकास के लिए योजना और कानून बनाने का काम करते हैं लेकिन आजकल नेताओं ने उस मंच को रंगमंच बना रखा है। तबी तो हर कोई वहाँ पर कहानी सुनाने लग जाता है। वो कहते हैं ना परिवार के सदशी वही सीखते हैं जो परिवार का मुखिया करता है। अब जब देश की प्रधान मंत्री जी संसत में कहानी सुनाइंगे तो मुख्यमंत्री भी विधान सवा में कहानी ही सुनाइंगे ना। और जब बात दिल्ली के मुख्यमंत्री की हो तब तो कहना ही क्या। अब जड़ा आप भी वो कहानी सुन लीजिए जो अर्विंत केजिवाल ने विधान सभा में सुनाई वो भी विशे सत्र बुलाकर क्या एक कहानी सुनाने के लिए विशे सत्र बुलवाना वाजिव है आज मैं सदन को एक कहानी सुनाना चाहता हूँ कहानी का शीरशक है चोथी पास राजा आपने बच्चपन में राजा रानी की बहुत कहानिया सुनी होंगे मेरी कहानी में रानी नहीं है बस राजा है ये कैसे राजा की कहानी है अध्यक्ष्व महदया जो अनपड़ था चोथी पास था बेहद अहंकारी था बहुत अहंकार था बहुत ज़ादा और पैसे की इतनी हवस थी इतना भरष्टाचारी था इतना भरष्टाचारी राजा था ये एक महान देश की कहानी है एक बहुत महान देश था कई हजार साल पुराना देश उस देश में एक गाउं में एक बहुत गरीब परिवार में एक बच्चे का जनम हुआ जब बच्चे का जनम हुआ तो जोच्ची ने कहा गाउं में जोच्ची होते हैं आते हैं वो पत्री बनाते हैं जोच्ची ने कहा माई तेरा लड़का बड़ा होके बहुत बड़ा सम्राट बनेगा माई को यकीन नहीं हुआ मेरा इतनी गरीब हूँ मैं कहां से मेरा बेटा समराट बनेगा तो उसने का नहीं तेरे बेटे के ग्रह बताते हैं तेरा बेटा बहुत बड़ा समराट बनेगा लुटाधी दिरे बड़ा होने लगा स्कूल जाता था, उसका फढ़ने वढ़ने में मनी लगता था जो चौधी के बाद उसने किसी तरह से चौधी करी, चौधी के बाद उसने स्कूल चोड़ दिया गाउसे एक रेल वेस्टेशन था तो घर का खर्चा चलाने के लिए वो लड़का वाँ स्टेशन पे चाहे बेचता था लड़के को भाशन देने का बड़ा शौक था सारे गाउं के लड़कों को इकठा कर लेता आसपास के गाउं के भी इकठा कर लेता सामने वो खाट डाल लेता उस पर चड़ जाता और भाशन देता देरे देरे आसपास के गाउं के लड़के भी कर्थे होगा जिस में जिस भी जीज में भाशन देता है एक बार शुरूव जाता तो बंदी नहीं होता अब जोट्शी ने कहा था लड़का बड़ा हुआ बड़ा होके एक दिन उस महान देश का वो राजा बन लिया पूरे देश में उसका नाम हो गया चौथी पास राजा लोग उसको चौथी पास राजा कहते थे अब उसे आता जा तो कुछ था नहीं पड़ा लिखा था नहीं अफसर आते हैं कुछ-चुछ अंग्रेजी में चपर चपर करते हैं उसको समझ नहीं आता अफसर जो मर्जी उससे साइं करा के लिए जाते है अब वो कुछ पूछे अफसरों से तो उसे भी शरम आती थी ये मैं पूछूँगा तो उनको लगएगा अनपड़ा आदमी है पता चल जाएगा तो उसके भी दिल में ये रहता था यार मैं पूछूँ ना पूछूँ पता नहीं किस किस चीज पर उसने चौथी पास राजा ने साइं कर दिये फिर धीरे राजा को ये बुरा लगने लगा यार ये मिर को चौथी पास चौथी पास क्याते है तो उसने एक फरजी डिग्री बन वाली कहीं से फरजी डिग्री बना के ले आया M.A. की बुला मैं M.A हूँ तो लोगों को लगा यार यह तो ठीक नहीं है यह तो फरजी डिग्री हम बना के ले आया अमर हराजा तो लोगों ने RTI डाली जो RTI डालता हो उसके 25,000 उपर जुर्माना आपके नेता की बात नहीं कर रहा आप लोग भी हस सकते हो तो जो RTI डाले उसको 25,000 उपर का जुर्माना एक दिन कुछ लोग गए राजा के पास बोले जी एक बड़ा धासू आइडिया लेके आया है बोले बताओ बोले जी नोट बंदी कर दो रश्टाचार खतम हो जाएगा देश से तो उसने कुछ पूछा उसे कुछ समझ नहीं आया राजा को क्या कह रहे हैं क्या नहीं पर उसे लगा यार कुछ धासू आइडिया होगा उसने एक दिन रात को आठ वजे टीवी चैनल पे जाके नोट बंदी कर दी वहला सारे नोट बंद पूरे धेश में हाखा कार मच गया तडब गए लोग धंदे बंद हो गए दुकाने बंद हो गए लोग बेरोजगार हो गए अब राजा को एक दिन लगा यार मैं तो राजा बन गया पता नहीं कितने दिन रहूंगा तो उसके गरीबी में जो जीवन उसने जीया था उसे लगाया पैसे तो कमाने चाहिए पैसे कैसे कमाऊंगा तो जनता आपने छवी खराब होगी तो उसने अपने एक दोस्त को बुलाया और उस दोस्त को बोला की ऐसा करते हैं कि मैं तो राजा हूँ सारे सरकारी ठेके तेरको दिलाओंगा सारी कंपनिया तेरको दिलाओंगा सरकारी पैसा तेरको दिलाओंगा नाम तेरा पैसा मेरा तेर को पूरे उस पे दस परसेंट कमिशन तेर को मिलेगा सारा पैसा मेरा दोस्त मान गया दोस्त को क्या दा प्री में पैसा मिलदा था दोस्त मान गया उसके बाद दोनों ने मिलके जो देश को लूटा जो देश को लूटा सबसे पहले वो दोस्त आया बोला सर सबसे पहले बैंकों को लूटते हैं अब बैंकों से पैसा लूटने के बाद उन्होंने देश को खरीदना चालो किया सबसे पहले उन्होंने देश के एरपोर्ट खरीदे, पहले छे एरपोर्ट खरीदे, फिर उन्होंने बिजली कमपनियां खरीदी, फिर उन्होंने बिजली के दाम बढ़ा दिये पूरे देश के अंदर, फिर उन्होंने सीपोर्ट खरीदने चालू कर दिये, फिर उन्होंने क प्राइवेट लोगों की कंपनियां थी प्राइवेट लोगों गट कंपनिय यह बंदूक रकर उनकी कंपनियां चेली िडा जाने एक पूरे देश के अंदर इतनी महोजाई ओ गई पूरे देश में पहले गैस चार सो रुपए सिलेंडर होती थी चौथी पास राजा के आने के बाद ग्यारा सो रुपए सिलेंडर हो गई थी पहले पेट्रोल इकतर रुपए होता था सतानवे रुपए हो गया पहले डीजल सतावन रुपए होता था नबे रुपए लीटर हो गया लोग उसके खिल आप बोलेगा पकड़ के जेल में डाले एक के बाद एक एक के बाद एक राजा ने लोगों को पकड़ पकड़ के जेल में डालने शुरू कर दिया किसी ने राजा का काटून बनानी है उसको भी जेल में डाल दिया किसी टीवी चैनल वाले ने राजा के खिलाफ लिग दिया उसको भी पकड़ के जेल में डाल दिया, किसी जज ने राजा के खिलाफ को यॉडर कर दिया, उसको भी पकड़ के जेल में डाल दिया, ना जजों को छोड़ा, ना पत्रकारों को छोड़ा, ना मीडिया को छोड़ा, ना वेपारियों को छोड़ा, ना द्योग पतियों को किस किसी को नी छोड़ा राजा ने पकड़ पकड़ कि उसने चौथी पास राजा ने सब को जेल में डालना चालू कर दिया उसी देश के अंदर एक छोटा सा राज्य था वो सराज्य का एक मुख्यमंत्री था वो मुख्यमंत्री अपने लोगों का खूब ख्याल रखता था वो मुख्यमंत्री कट्टर इमानदार था वो मुख्यमंत्री कट्टर देश भक्त था वो मुख्यमंत्री वो मुख्यमंत्री पढ़ा लिखा था उस मुख्य मंतरी ने अपने लोगों को महंगाई से छुटकारा दिलाने के लिए बिजली मुफ्त कर दी भाई साब उसके बाद तो चौथी पास राजा पावल हो गया दीरे दीरे उस मुख्य मंतरी ने अपने गरीबों के स्कूल ठीक करने चालू कर दी है तो राजा ने उसको बुला कि और अरकाया राजा बोला ये क्या कर रहा है तो स्कूलों के बच्चों को बढ़ाता है तो स्कूल खोल रहा है ये बंद कर ये सब ये नहीं चलेगा इस देश्ट को नहीं वाना मुख्य मंतरी ने सब के इलाज मुफ्त कर दिया सब के लिए शान और लोगों ने एक किसी इमांदार और देश भक्त आदमी को महां बिठा दिया और उसके बाद देश से महंगाई खतम हुई और देश रात दूली चौबनी तरक्ति करने लगा तो जैसे हम बच्पन में सुना करते थे मौरल आफ दा स्टोरी इंदी में क्या चाहिए मौरल आफ दा स्टोरी का मतलब भई इस कहानी में क्या प्रेर ना मिलती है इस कहानी से ये प्रेर ना मिलती है कि अगर आपके देश में महंगाई है आपके देश में समस्याई है आपके देश में सब कुछ गड़बड चल रहा है तो सबसे पहले जाच परक के देखो आपका राजा अनपड़ तो नहीं है अगर आपके देश में सब गड़वड चल रहा है बेरोजगारी है बहुत सारी समस्या है ज़र आप देखो राजा आपके राजा को कोई दोस्त तो नहीं है अगर है तो सबसे पहले अपने राजा को खाड़ के फेको नितो आपकी समस्याओं का कोई समधान नहीं होगा आपने अर्विंद केशिवाल की कहानी सुनी अब आप खुद अंदाजा लगाईए और अपने रिमार्ट कॉमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें शेयर करें और चैनल को सबस्क्राइब जरू करें राजनीती की खबर की हर अपडेट देखने के लिए जुड़े रहें सिर्फ एन्म भारत के साथ नमस्कार